तो मजहब के आधार पर आरक्षण, ये भी Karnataka का एक बड़ा मुद्दा है। इस पर भी बात करेंगे। अनिला सिंह, भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ गई हैं। Doctor Anurag Bhadauria spokesperson Samajwadi party के हमारे साथ जुड़ गए हैं। अतीकुर रहमान साहब इस्लामिक रिसर्चर, वो मेरे साथ जुड़े हुए हैं। शिवम त्यागी पॉलिटिकल एनालिस्ट के तौर पर नोएडा स्टूडियो में मौजूद हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, अनुराग भदौरिया जी आज लार्जर पर्सपेक्टिव में देखेंगे, क्योंकि प्रधानमंत्री ने मुझे लगता है कि 2024 के लिए एक नया नारा गढ़ दिया है। और अनुराग जी, वो नया नारा क्या है? वो नया नारा है तुष्टिकरण वर्सेस संतुष्टिकरण। आप लोग तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं, इसीलिए धर्म, जाति, मजहब पर बात कर रहे हैं निकाय चुनाव के आधार पर, लेकिन प्रधानमंत्री संतुष्टिकरण की राजनीति कर रहे हैं। अनुराग जी क्या कहेंगे?
देखिए, मैं पूछना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी से, एक ही पार्टी ऐसी है हिंदुस्तान के अंदर में जो सिर्फ नफरत की राजनीति करती है और जाति धर्म की राजनीति करने में भारतीय जनता पार्टी माहिर है। भारतीय जनता पार्टी कब विकास की राजनीति करती, कब आपने सुना उनको विकास की बात करते हुए? समाजवादी पार्टी एक एकमात्र ऐसी पार्टी है जो हमेशा विकास की बात करती है। हम जब भी काम जब भी बात करते हैं तो हम अपना काम गिनाते हैं कि हमने पिछली सरकारों में क्या क्या काम किया था। जैसे हमने वन जीरो बनाया, वन हंड्रेड डायल बनाया था, एक्सप्रेस वे बनाए, मेट्रो बनाई, हम गिनाते हैं।
तो अनुराग भाई यही तो फिर आपने जो किया उसके बाद पब्लिक आपको जिता ही नहीं रही है।
हमने स्टेडियम बनाए, हमने यहाँ पे लैपटॉप दिए। तो
अनुराग भाई यही तो चक्कर है ना।
नहीं नहीं, वो अलग देखिए, वही नहीं नहीं, ये चक्कर कुछ नहीं है। ये चक्कर सिर्फ इतना ही है कि भारतीय जनता पार्टी सिर्फ और सिर्फ समाज के अंदर में डिवाइड एंड रूल करना चाहती है। जो ठीक है, कुछ दिनों तक कुछ चीजें चल जाती हैं, फिर अब जनता समझ रही है।
तो आप जातियों को डिवाइड एंड रूल करना चाहते हैं, आप समाज को जातियों में बांट के डिवाइड एंड रूल करना चाहते हैं, कोई दोनों में बड़ा अंतर नहीं है।
नहीं नहीं, भारत भारतीय नहीं नहीं, हम तो नहीं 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 नहीं, समाजवादी नहीं नहीं नहीं, नारा देखिए, भारतीय जनता पार्टी नारा ही तो दे सकती है ना, लेकिन धरातल पे काम नहीं कर सकती है।
लेकिन नया नारा देख लीजिए, नया नारा आ गया, तुष्टिकरण वर्सेस संतुष्टिकरण।
भाई आप बताइए, एक्सप्रेस वे बनाया तो कौन सा जाति धर्म के लोग उस पर चलते हैं? सभी चलते हैं ना। अगर हमने हंड्रेड डायल बनाया, पुलिस सिस्टम अगर उत्तर प्रदेश में मजबूत किया तो सभी के लिए किया ना। भारतीय जनता पार्टी एक बताइए, एक काम बताए जो करती है, वो करती कम है, खाली है देखो नारेबाजी करती है। डिजिटल इंडिया, नया भारत, पता नहीं कितने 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 स्लोगन आ चुके जब से सरकार बनी, लेकिन क्या हुआ है जरा बता दें आप, मुझे बता दीजिए। दो करोड़ रोजगार देने की बात थी, क्या हो गया? किसानों की इनकम दुगनी करने की बात थी, क्या हो गया? लेकिन हाँ, ये सब नारे गढ़ने में माहिर है, ये सिर्फ नारा ही दे सकते हैं, लेकिन किसी का किसी को संतुष्ट नहीं कर सकते।
ठीक है, ठीक है, नारा ही दे सकते हैं, काम नहीं करता। अनिला सिंह जी आप नारा ही दे सकते हैं, काम नहीं कर सकते। आपने अब नया शगुफा उछाल दिया, तुष्टिकरण वर्सेस संतुष्टिकरण।
मेरी सबको राम राम। जी, मेरी सबको राम राम। और देखिए, ऐसा है कि जिन जो राजनीति करते हैं केवल और केवल तुष्टिकरण के आधार पर, जो राजनीति करते हैं परिवारवाद का नाम लेकर, जो राजनीति ये कहकर करते हैं कि हम पिछड़े वर्ग में भी एक जाति विशेष की राजनीति करेंगे, वो संतुष्टिकरण कहाँ से जानेंगे? उनकी आंखें तुष्टिकरण में खुली हैं, तुष्टिकरण ही जानेंगे।
सीधी सी बात है, संतुष्टिकरण भारतीय जनता पार्टी का दूसरा नाम है। इसीलिए अगर मैं उत्तर प्रदेश की बात करती हूं तो आप देख लीजिए चौदह, सत्रह, उन्नीस, बाईस और अब आप निकाय और चौबीस का भी चुनाव देख लीजिएगा। अब पूरे भारतवर्ष में भी आप देख लें, नरेंद्र मोदी जी एक ऐसे नेता हैं जिनकी स्वीकार्यता जो है पूरे भारतवर्ष में है। और चाहे एक व्यक्ति किसी भी जाति और धर्म से आता हो, परंतु राजनीतिक दल चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे समाजवादी पार्टी हो, आरजेडी हो, जेडीयू हो, बीएसपी हो, टीएमसी हो, आदि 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 आदि, इन लोगों को तो केवल और केवल तुष्टिकरण की राजनीति करनी, इनको विकास दिखाई नहीं देता है। आज पूरे विश्व में जो सबसे लोकप्रिय नेता हैं वो नरेंद्र मोदी जी हैं। ये अनिला सिंह भारतीय जनता पार्टी की प्रवक्ता नहीं, ये अलग-अलग एजेंसीज हैं जिन्होंने सर्वे किया है और उसका नतीजा बताया है और ऐसे ही नहीं लोकप्रिय हो गए हैं, काम करके दिखाया है। भारत में जिस प्रकार से, अगर मैं उत्तर प्रदेश की बात कर लेती हूँ, डबल इंजन की सरकार ने योजनाओं को, चाहे वो केंद्र की योजनाएं हैं चाहे वो राज्य की योजनाएं हैं, धरातल पे उतारा है। करोड़ों करोड़ों जो है स्वच्छ भारत मिशन के तहत जो है शौचालय बनाए, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जो है घर बना कर दिए हुए हैं। ऐसी ऐसी परियोजनाएं जो बिल्कुल बंद पड़ी हुई थी उनको शुरुआत किया, यूरिया का प्लांट की शुरुआत करी, एम्स हम बनवा रहे हैं, एक्सप्रेसवे।
ठीक है,
एक मिनट और दे दीजिएगा, इनके समय 2017 से पहले क्या था, 15 मेडिकल कॉलेज थे, आज हमारे यहाँ पर 60 मेडिकल कॉलेज हो गए। दो एक्सप्रेसवे इनके समय थे, आज चार से ज्यादा एक्सप्रेसवे यहाँ पर तैयार हो गए और कुछ बन रहे हैं। दो इंटरनेशनल एयरपोर्ट हमारे टाइम पे, पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट। किसानों की कर्ज माफी आपने करी नहीं, बिल्कुल नहीं करी। और हम तो किसान सम्मान निधि जो है उसमें अव्वल आते हैं। आस्था का सम्मान किया नहीं किया, हम आस्था का भी सम्मान करते हैं और विकास के रास्ते में भी चलते हैं।
ठीक है,
तो इसलिए संतुष्ट संतुष्टिकरण हम जानते हैं और ये तुष्टिकरण जानते हैं।
ठीक है। अनुराग जी मैं आपके पास आऊंगा, लेकिन मुझे अतीक भाई को जोड़ना है, शिवम त्यागी जी को जोड़ना है, दोनों को मैं जोड़ूंगा।
मैं मैं जवाब दे दूं? मैं मैं नहीं, दस सेकेंड, दस सेकेंड।
अनुराग जी रुक जाइए, रुक जाइए ना, रुक जाइए। अतीकुर साहब मैं आपसे जानना चाहता हूं, तुष्टिकरण वर्सेस संतुष्टिकरण। आप तो यही चाहते हैं कि मोदी जी भी तुष्टिकरण की राजनीति करें, उसी तरह इफ्तार दें, उसी तरह कुछ मुसलमान के, मुसलमानों के जो सो कॉल्ड आका है, रहनुमा है, उनको थोड़ी तवज्जो दें। लेकिन वो मुसलमानों को क्या वो मकान दे रहे हैं? अतीक भाई बताइए, गांवों में मुसलमानों को मकान मिल रहा है या नहीं मिल रहा है?
ये जो इल्जाम है दीपक जी, तुष्टिकरण का, तो सबसे बड़ा
नहीं नहीं, इल्जाम नहीं लगा रहा हूं मैं, तो एक सवाल पूछ रहा हूं, क्या पीएम आवास योजना में मुसलमानों के घर गांव में बन रहे हैं या नहीं बन रहे? एक बात बताइए, हाँ या ना?
तो इसका अगर ढंडोरा पीटना है तो एक थोड़े से छोटे पैमाने में उसको देखना चाहिए ना।
अरे मिल रहे हैं या नहीं ये बता दीजिए ना, ढिंडोरे की बात ही नहीं कर रहा हूं मैं
मैं आपका ध्यान दिलाने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर तुष्टिकरण का आरोप आपको लगाना है तो क्या सरदार पटेल के उस फैसले को, दीपक जी आप जितना वक्त देते हैं अपने अपने चहेते लोगों को, थोड़ा सा आपके ओपोनेंट्स को भी दे दिया करिए।
सर, सर मैं ढिंडोरे की बात ही नहीं कर रहा हूं, मैं तो पूछ रहा हूं कि क्या उज्ज्वला गैस मिल रही है मुसलमान परिवारों को? अच्छा अतीक भाई सुनिए ना, क्या उज्ज्वला गैस मिल रही है मुसलमानों को? क्या पीएम आवास के मकान मिल रहे हैं मुसलमानों को? मैं सीधा सवाल पूछ रहा हूं आपसे।
अरे थोड़ा सा अपने ओपोनेंट्स को थोड़ा वक्त तो दीजिए समझाने का, कम से कम कुछ कुछ बनाने तो दीजिए लॉजिक।
पूरा वक्त देता हूं सर अतीक भाई, मैं तो इसके लिए फेमस हूं कि जरूरत से ज्यादा वक्त दे देता हूं, सवाल का जवाब नहीं देते ना आप लोग।
सरदार वल्लभ भाई पटेल ने जो आश्वासन माइनॉरिटीज को दिया था, क्या वो तुष्टिकरण था अनिला सिंह जी? और उस कुर्बानी की याद दिलाई थी सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मेजॉरिटी कम्युनिटी को। कौन सी कुर्बानी थी वो दीपक जी? वो कुर्बानी थी माइनॉरिटीज के सेपरेट इलेक्टोरेट्स की कुर्बानी। एक बड़ा सवाल था देश के सामने, क्या माइनॉरिटी सेपरेट इलेक्टोरेट्स को जारी रखने की मांग करेंगे या उसका, उसकी कुर्बानी देंगे? और तमाम माइनॉरिटीज ने, मुसलमान, सिख, पारसी, क्रिश्चियन, सबने सेक्युलरिज्म के नाम पर सेपरेट इलेक्टोरेट्स की कुर्बानी दी। उस कुर्बानी को याद दिलाते हुए सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मेजॉरिटी कम्युनिटी से क्या कहा था?
कितनी कुर्बानी दी ना, देखिए ना, आपके लिए अतीक अहमद ने भी कुर्बानी दी। अतीक भाई, आप मेरे दो मिनट बोलने दिया ना आपको, आपके लिए अतीक अहमद ने भी कुर्बानी दी।
इस कुर्बानी को आप भूलना नहीं। क्या वो तुष्टि तुष्टिकरण था?
अतीक अहमद ने कुर्बानी नहीं दी, वो नहीं शहीद हुए, आपके ही नेता के, आपसे ही जुड़े हुए नेता कह रहे हैं कि शहीद हो गए भाई अतीक अहमद।
अरे भाड़ में जाए तमाम माफिया, भाड़ में जाए तमाम माफिया। मैं आपसे सिंपल सवाल पूछ रहा हूं, सरदार पटेल का माइनॉरिटीज को आश्वासन क्या तुष्टिकरण था?
आप बोलिए ना, भाड़ में जाए मुख्तार अंसारी, भाड़ में जाए अतीक अहमद, बोलिए एक बार, बोलिए ना अतीक भाई, बोलिए ना, भाड़ में जाए अतीक अहमद बोलिए, भाड़ में जाए मुख्तार अंसारी बोलिए।
सिंपल सा सवाल है, सिंपल सा सवाल है अनिला सिंह जी से, क्या सरदार वल्लभ भाई पटेल का आश्वासन तुष्टिकरण था?
ठीक है, आप मेरे मतलब मेरे जवाब ही नहीं देते अतीक भाई, ऐसा ना करिए सर।
दस सेकेंड, दस सेकेंड,
अरे आ, आ, आ मेरे, मेरे इस सवाल में ही आपका जवाब है।
इससे ही एक आध दो सवाल पूछ लेते हैं आप लोगों से, रोजी रोटी चल जाती है।
सरदार वल्लभ भाई पटेल में बात करिए ना, बड़े ऊंचे नेता थे।
अरे सर, मैं मोदी जी की बात कर रहा हूं, पटेल सर के पास चले गए, वो बड़े ऊंचे थे सर।
मैं जवाहरलाल नेहरू का एग्जाम्पल नहीं दे रहा हूं, मैं डॉक्टर बाबा साहेब का साहेब अंबेडकर का भी एग्जाम्पल नहीं दे रहा हूं, मैं मिसिस गांधी का भी एग्जाम्पल नहीं दे रहा हूं।
सर उसके बाद गंगा जमुना में बड़ा तेजी पानी बह चुका है। सरदार पटेल के बाद गंगा जमुना में बहुत पानी बह चुका है।
मैं अनिला सिंह जी के बहुत बड़े नेता जिनको ये सुबह शाम याद करती हैं, सरदार पटेल का एग्जाम्पल और उनकी दुहाई दे रहा हूं। क्या उनका फैसला तुष्टिकरण था?
पर आप ये नहीं बताएंगे, ठीक है, चलिए मैं आपके सवाल को अनिला सिंह जी के पास ले जा रहा हूं, पर आप बोल नहीं चाह, बोल, बोलना नहीं चाह रहे कि हाँ भाई मुसलमानों को भी
दस, दस सेकेंड।
धन्यवाद,
पीएम आवास का मकान मिल रहा है, नहीं मिल रहा है ऐसा तो नहीं है ना, ये बता दीजिए अतीक जी।
धन्यवाद। अनिला सिंह की, अनिला सिंह जी जवाब दें।
ना ना, मेरा सवाल तो दीजिए अतीक भाई, दो चार सवाल आपसे पूछ लेता हूं, उससे ही अपना गुजारा वगैरह चल जाता है।
दीपक जी, मैं दीपक जी,
अगर आप जवाब ही नहीं देंगे तो मेरा क्या होगा सर?
<laughs> क्या ये नौबत आ गई है दीपक जी?
मैं, मैं इनको जवाब देना
यही है
क्या
चाहती हूँ।
सर, गुजारा ही चल रहा है सर।
गुजारे वाली नौबत आ गई है? वो भी मोदी माइटी सरकार में, मोदी माइटी सरकार में गुजारे वाली नौबत आ गई है। अरे बाप रे बाप, सोचना।
Zee News.